स्टूडेंट्स, अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं नया पॉइंट, नया चैप्टर जिसका नाम है time series, जिसमें हम सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे और उसके बाद थोड़े इम्पॉर्टेंट थियरी टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो थोड़ा ध्यान से समझना, क्योंकि चैप्टर का इंट्रोडक्शन क्लियर होगा तो आगे बहुत आपके लिए इजी रहेगा समझने में। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या लिखा हुआ है इंट्रोडक्शन में, two related variable are study by the different method in the statistic. आप बोलोगे सर कौन सी मेथड से किया हुआ है स्टैटिस्टिक का सेकंड चैप्टर, तो आप बोलोगे सर लीनियर कोरिलेशन, रिग्रेशन, उसमें हमने डिस्कस किया था। आगे पढ़ते हैं, A special method is applied to study the dependent variable among these related variable by taking time as a independent variable. तो आपको पहले समझना है dependent variable among this related variable by taking the time as a independent variable. आपको याद आएगा सर इंडिपेंडेंट वेरिएबल को हम x बोलते थे, डिपेंडेंट वेरिएबल को हम लेते थे y। इसका कहने का मतलब क्या है पहले वो समझो कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल हमारा रहेगा टाइम और डिपेंडेंट वेरिएबल रहेगा अलग अलग वेरिएबल रहेंगे जिसके साथ जुड़े होंगे। जैसे एक सिंपल वे में बता दूं तो मुझे वो जानना है कि पॉपुलेशन हर एक पाँच साल में कितनी बढ़ रही है, तो पाँच साल जो होंगे वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा और पॉपुलेशन की जो वेरिएबल डेटा होंगे उसको हम डिपेंडेंट वेरिएबल बोलेंगे। सेम वे आपको मैं बोल सकता हूँ कि एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन हुआ है तो एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन डिफरेंट ईयर में, जैसे 2010 में, 2011, 12, 13, ये साल है, अलग अलग टाइम है, टाइम के हिसाब से कितना प्रोडक्शन हुआ है एग्रीकल्चर का वो ढूंढने के लिए उसको हम बोलते हैं time series. कैसे इसमें डिस्कस करेंगे वो बात कर रहे हैं। तो ये मेथड जो है आगे पढ़ते हैं, the data related to value of variable changing with the time as study in the economics, मतलब टाइम के हिसाब से चेंज हो रहा है इकोनॉमिक्स में, sociology and the business and business statistics. For example population of a country, agriculture production, wholesale price of index, unemployment statistics, import export information, annual production of certain factory, data for the share of market, bank interest rate, hourly temperature measure in the city are presented in respect of time. These data are called the time series as they are depend on the time. मतलब टाइम के हिसाब से जो डेटा इकट्ठा किया जाता है उसको बोलते हैं हम time series. ये हमारा था इंट्रोडक्शन। अभी हम डिस्कस करेंगे इसका मीनिंग जो अभी आगे बढ़ते हैं। अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं meaning of a time series, जिसमें हम डिस्कस करेंगे first of all statistical data collected at a specific interval of a time. Underline करना interval of specific interval of time and arrange chronological order is called the time series. First of all समझते हैं क्या है स्पेसिफिक टाइम इंटरवल। मतलब समझ लो मैं एक सिंपल वे में बोल रहा हूँ कि मुझे टेम्परेचर जानना है, मैं 10 दिन का डेटा इकट्ठा कर रहा हूँ। आप बोलोगे सर फर्स्ट मंथ के स्टार्टिंग में मैंने लिया data, second, third, four, five, six, तो ये आप डेटा पे सुबह 8 बजे मैं कंफर्म चेक कर रहा हूँ कि टेम्परेचर, दूसरे दिन सेम प्रोसीजर, तीसरे दिन सेम प्रोसीजर, चौथे दिन सेम प्रोसीजर। ये एक सिस्टमेटिक टाइम इंटरवल के हिसाब से हम ये डेटा हम कलेक्ट कर रहे हैं, तो उसको और प्रॉपर तरीके से क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, मतलब line by line proper way में आप अरेंज करोगे डेट वाइज सब कुछ, तो उसको बोलेंगे time series, जो चैप्टर का नाम है। तो उसमें अभी हम डिस्कस करेंगे आगे। Time series consist of value of variable associated with time. हम जो भी होगा, हम एक, एक फिक्स ही होगा वेरिएबल हमारा जो होगा वो टाइम के हिसाब से ही हम डेटा इकट्ठा करेंगे। ये टेम्परेचर की बात थी, आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो कि सर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में 2010 में कितना प्रोडक्शन हुआ था, 11, 12, 13, 14 में कितना प्रोडक्शन हुआ था, टाइम के हिसाब से एक लाइन फिक्स रहेगी, मतलब एक वेरिएबल फिक्स रहेगा जिसका नाम है टाइम, और उसके साथ जो वेरिएबल आएगा वो चेंज होता जाएगा। इससे आप क्या कर पाओगे, 2014 तक आपके पास डेटा है तो आप एस्टिमेट कर सकते हो कि सर 2015 में कितना, कितना एग्रीकल्चर प्रोडक्ट होगा। उसके बाद आप बोल सकते हो 2016 में कितना है, 17 में कितना है, तो ये एस्टिमेटेड लगा सकते हो, वो इसमें time series का हेल्पफुल है। और फ्यूचर प्लानिंग करने में आपको बहुत ईजी हो जाएगा। फोरकास्टिंग करना है आपको, कहीं पे लग रहा है नहीं सर जो पॉपुलेशन बढ़ रही है उसके हिसाब से एग्रीकल्चर प्रोडक्शन नहीं हो रहा, तो उसके हिसाब से आप स्टेप ले सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, वो वाली बात कर रहे हैं। अभी इसमें क्या दिया हुआ है वो पढ़ना आगे शुरू करते हैं। The estimated value of this variable of future can be obtained if the value of each variable are studied over a longer period of time. मतलब लंबे टाइम के लिए हम स्टडी करेंगे, 5 साल से ज़्यादा का डेटा होगा, हम अरेंज करके उसको पूरे डेटा को अरेंज करके हम क्या कर सकते हैं कि हम फोरकास्ट भी कर सकते हैं, वो मेन हमारा फ़ायदा है। These forecast are very useful for future planning. Future planning के लिए बहुत यूजफुल है। जैसे एग्जांपल देखते हैं, for example the direction and proportion and pattern of a variation in the population of certain region can be known by studying its time series. मतलब आप देख सकते हो time series के हिसाब से आप देख सकते हो कि सर पॉपुलेशन की कितने ग्रोथ हो रही है, पैटर्न के हिसाब से कोई रीजन में अभी आगे फोरकास्ट भी आप कर सकते हो। इससे आप क्या कर सकते हो, इससे फ़ायदा वो होगा, it is necessary to infrastructure, medical facility, employment opportunity, education can be plan for the people for this region in future. आप पॉपुलेशन के हिसाब से उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कितना चाहिए, मेडिकल फैसिलिटी कितनी चाहिए, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्या है, एजुकेशन क्या है, can be plan for the people for a region for a future.
आगे पढ़ते हैं, the fluctuation in the price of share can be known by the studying the time series of a share price in different companies and the investment investor can decide about the buying and selling of share. तो इससे हमें क्या पता चलेगा कि फ्लक्चुएशन जो प्राइस हो रहा है वो शेयर्स में, वो भी time series को प्रॉपर ध्यान में रखते हुए आप करोगे। इससे इन्वेस्टर डिसाइड कर सकता है कि सर सेल कब करना है और बाय कब करना है। और लास्ट जो है वो टेम्परेचर रिलेटेड एग्जाम्पल है। पहला है पॉपुलेशन का एग्जाम्पल, दूसरा है शेयर का एग्जाम्पल, तीसरा है वो टेम्परेचर रिलेटेड है। The temperature measure at the different place at and time as well as the data of a rainfall indicate the global changes in the weather which useful in the form of policy of policy for conservation of environment. In the recent time the time series is extremely used in different method of business analytics. तो ये हमारा जो क्या बात हुई, meaning of a time series. और लास्ट एक और पॉइंट हम डिस्कस करेंगे जो है हमारा दूसरा पॉइंट, उसके साथ हम थियरी ख़त्म करेंगे। अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं इंपॉर्टेंस ऑफ time series, जो हमारा ये लास्ट टॉपिक थियरी टॉपिक है। इसके बाद हम प्रैक्टिकल पॉइंट स्टार्ट करेंगे। तो इंपॉर्टेंस ऑफ time series, उसमें क्या दिया हुआ है, the information collected in the form of time series is extremely essential in the in the modern era due to increase in uncertainty in the trade and the business activity. मतलब आज, आज के मॉडर्न ज़माने में आपको time series से जो डेटा कलेक्ट करा गया है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे क्या होगा, इसमें आने वाले जो अनसर्टनिटी है उसको आप कम कर सकते हो और उसके हिसाब से प्लानिंग कर सकते हो। वो हम डिस्कस करते हैं। The study in the time series is gain importance due to following reason. तो वो रीज़न क्या है, पहला है the direction and pattern of a variation in the value of time series can be known from the past data. समझ लो एक सिंपल वे में बोलता हूँ कि हमारी जैसे समझ लो कंपनी है, सोलर पैनल वाली कंपनी है, तो वो अभी आप समझ रहे हो कि गवर्नमेंट बहुत सपोर्टिव है सोलर पैनल के लिए। मतलब तो उसमें क्या है कि वो हम बोल सकते हैं कि हमें पता चलेगा कि ये एरिया में जो हम डेटा कलेक्ट करना शुरू करेंगे तो ये इंडस्ट्री की डायरेक्शन कौन सी साइड है और पैटर्न कौन सी साइड है और वेरिएशन कैसे आ रहा है, तो उससे हमें पता चलेगा कि फ्यूचर में डेटा कैसे रहेंगे, क्या हमें कितना प्रोडक्शन करना है, जो पास्ट डेटा देख के हम फ्यूचर का प्लानिंग कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, variation in the future can be estimated from the extent the variation in the value of time series. आप फ्यूचर के भी डेटा है जो हमने जो डिस्कस किया वही दोनों पॉइंट के कॉम्बिनेशन में हो रहा है कि पास्ट के डेटा को देख के फ्यूचर के डेटा को आप एस्टिमेट कर सकते हो और उसमें कितना वेरिएशन आएगा वो आपको पता चलेगा। सेम वे आगे पढ़ते हैं तो आप बोलोगे important decision can be taken from the essential value of future and industrial as well as government policy can be easily frame. तो ये सिंपल है कि आप पढ़ के ही समझ जाओगे, तो भी थोड़ा डिस्कस करते हैं। इंपॉर्टेंट डिसीजन हमें पता चल जाता है कि एसेंशियल लेना ज़रूरी ही है, तो उसके हिसाब से गवर्नमेंट और इंडस्ट्री अकॉर्डिंगली सेट होती है और गवर्नमेंट ईजीली अपनी पॉलिसी फ्रेम कर सकती है। टू और मोर इंडस्ट्रियलिस्ट और government institution can make the competitive study from the data of time series obtained by them. मतलब उससे क्या होगा कि वो जो होगा वो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट और वो गवर्नमेंट जो भी इम्पोर्टेंट डेटा है उससे कर सकते हैं और एनालिसिस करके फ्यूचर के प्लानिंग कर सकते हैं। एक ही बात को घुमा फिरा के कहने का मतलब वही है कि पास्ट के डेटा के हिसाब से फ्यूचर के डेटा को एस्टिमेट करना है और उसके हिसाब से जो भी वेरिएशन होगा वो हम एस्टिमेट कर सकते हैं। और एक लास्ट पॉइंट जो मुझे डिस्कस करना है वो है आपका ये चैप्टर का वेटेज जो हम डिस्कस करेंगे। तो ये चैप्टर का वेटेज है, सेक्शन ए में आएगा एक एमसीक्यू है, वन एमसीक्यू आएगा वन मार्क का। सेम वे सेक्शन बी में आएगा वन एम वी एस क्यू एक मार्क का होगा। सेक्शन थ्री में थियरी भी हो सकता है और सम भी हो सकता है टू मार्क का। सेम वे सेक्शन डी में एक सम एक थियरी कुछ भी हो सकता है, ज़्यादातर एक्सपेक्टेशन सम की ज़्यादा है, थियरी की बहुत कम है। और आखिर में सेक्शन फाइव में फिक्स आ जाएगा फाइव मार्क का सम। टोटल वेटेज टोटल वेटेज हो जाएगा आपका ट्वेल्व मार्क का। बच्चों आपको ध्यान रखना है कि पार्ट वन जो हमने डिस्कस किया है उसके अंदर आपका वेटेज टोटल हो जाएगा फोर्टी एट, आपका ये चैप्टर के साथ कंप्लीट हो जाएगा फोर्टी एट मार्क का कोर्स। उसके बाद मैं बोल सकता हूँ कि ये जो है फाइव मार्क का सेक्शन जो आपके हिसाब से है सेक्शन एफ जो है ट्वेंटी मार्क का, जिसमें चार क्वेश्चन आते हैं और चारे चार चैप्टर आपने पाँच मार्क के कर लिए है, चैप्टर वन टू थ्री और फोर, इसके साथ आपका ट्वेंटी मार्क का हो जाएगा। तो आप समझ सकते हो कि इसकी इंपॉर्टेंट ओवरऑल बहुत है। ये चैप्टर अच्छी तरह कर लोगे, इसके बाद आपका फोर्टी एट मार्क मतलब फोर्टी एट परसेंट आपका कंप्लीट हो जाएगा। अभी हम नेक्स्ट सेशन में चालू करेंगे, जो हमारा चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल पॉइंट है, वो शुरू करेंगे। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे नई वीडियो, वीडियो नंबर टू में।